रहना है तो प्रयास करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। यही यहाँ पे दिखाया जाएगा दोनों टीम के ओर से। मैं बल्लेबाज को विनती करना चाहूंगा कि मैदान के ऊपर इस दिन का ये आखिरी मुकाबला खेला जाएगा, बड़ा मुकाबला रहेगा। बल्लेबाज मैदान के ऊपर जाए। खरवई टीम के बल्लेबाज को मैं विनती करना चाहूंगा कि मैदान के ऊपर जाए। धारोल टीम ने मैदान के ऊपर देखा जाए तो पूरी तरह से यहाँ पे फील्डिंग सजाई हुई है। और यहाँ पे मैदान के ऊपर चलते हुए देखेंगे ओपनिंग पेयर दिनेश और तीश, इन दोनों बल्लेबाज को देख सकते। आज मैंडेटरी पावर प्ले और जिनके ओर से फेंका जाएगा पहला ओवर पावर प्ले का, जो वटी कंपनी के एंड के ओर से गेंदबाजी करेंगे, गेंदबाज देखेंगे योगेश। मुकाबला चार ओवर का खेला जाएगा, दोनों टीम ध्यान रखे, एक ओवर पावर प्ले का रहेगा। योगेश यहाँ पे गेंदबाजी के लिए तैयार, यानी पहली ओवर की पहली गेंद, गेम ऑन, लेट्स प्ले। और इन बीच बैट की एज थी और यहाँ पे थोड़ा सा मिस फील्डिंग देख सकते हैं विकेट कीपर के माध्यम से शायद विकेट हो सकता था, पर यहाँ पे गलती हो चुकी और यहाँ पे पहला जीवन दान मिलता हुआ इस बल्लेबाज को। भाग्यशाली रहे शायद ये बल्लेबाज जिनकी यहाँ पे विकेट कीपर के हाथ से क्या छूटी। फिर से गेंदबाज तैयार, पहले ओवर की दूसरी गेंद और इन दोनों बड़ा स्ट्रोक और गेंद सीधा सीमा बाहर, छह रन के लिए डीजे। खुश नसीब रहे वो बल्लेबाज जिनकी पहली गेंद पर इस विकेट कीपर के हाथों से क्या छूटी और दूसरी गेंद पर एक बड़ा स्ट्रोक खेला और लॉन्ग ऑन की तरफ ही इसने छक्का दाद लिया और इस छक्के के साथ यहाँ पे अपना टीम का अकाउंट यहाँ पे ओपन ओपन होता हुआ और फिर से गेंदबाज तैयार बोनली एंड के ओर से।
और इस दौरान गेंद हवा में यहाँ पे देखना पड़ेगा, खिलाड़ी गेंद के नीचे आता और गेंद को जज किया और शानदार यहाँ पे पहला विकेट, पहला ब्रेक थ्रो मिलता हुआ डीजे। यहाँ पे पहली बार देखा कि यहाँ पे पहली बार एक कैच छूटी और दूसरी तीसरी गेंद पर एक कैच पकड़ी और यहाँ पे पहला ब्रेक तो मिला। यानी अच्छी फील्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं मैदान के ऊपर। देखा जाए तो दोनों टीमों के पास ऐसे बल्लेबाज है कि जिसमें बड़े बड़े स्ट्रोक खेलने की हिम्मत रखते हैं, क्षमता रखता है। और इसी के साथ फिर से यहाँ पे देख सकते हैं गेंदबाज तैयार और यहाँ पे मैदान के ऊपर देख सकते हैं फील्डिंग में काफी बदलाव किए जा रहे हैं धारोल टीम के ओर से। अब तक देखा जाए तो इस गेंदबाज ने तीन गेंदे फेंक चुका है, छह रन खर्च कर चुका है और एक महत्वपूर्ण विकेट अपने खाते में जमा किया है। फिर से गेंदबाज तैयार, राइट आर्म और द विकेट. और इस दौरान अक्रॉस द लाइन के लिए गेंद खिलाड़ी वहां पे जब तक गेंद तक पहुंचेगा तब तक गेंद टिप्पा खा के बाउंड्री लाइन क्रॉस कर चुकी थी और यहाँ पे मिलेगा चौवा डीजे। चौथी गेंद पे बड़ा स्ट्रोक है ऋतिक ने यहाँ पे देखा चौवा लगाया और इस दौरान वही स्ट्रोक वही दिशा यहाँ पे देखना पड़ेगा, खिलाड़ी गेंद तक पहुंचेगा, गेंद को फील्ड किया जाएगा पर यहाँ पे थोड़ी सी मिस फील्डिंग देख सकते हैं और यहाँ पे देखना पड़ेगा तीन रन यहाँ पे आसानी से कंप्लीट किए जाएंगे। यानी good running between the wicket in this between of these two player. और इस तीन रनों के साथ टीम का स्कोर देखा जाए तो बढ़ता हुआ तेरह रन लग चुके हैं स्कोर बोर्ड के ऊपर और यहाँ पे स्ट्राइक रोटेट हो चुके हैं, स्ट्राइक पे बल्लेबाज दिनेश आया है। पहली ओवर की आखिरी गेंद और इस दौरान शॉर्ट ऑफ पिन गेंद थी, गेंद को सिर्फ सम्मान देने का प्रयास यहाँ पे और अंपायर इशारा और नंबर फर्स्ट यानी पावर मैंडेटरी और यहाँ पे समाप्त हो चुके और टीम का स्कोर देखा जाए तो तेरह run, thirteen run loss of one wicket DJ.
ऐसे ही और भी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना। ऐसे ही और भी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना।
दोनों टीम का प्रयास देखा तो क्या प्रयास है इसे मुकाबले में करते हुए, यानी कहते हैं ना, जो पानी से नहाएगा वो सिर्फ लिबास बदल सकता है, लेकिन जो पसीने से नहाएगा वो इतिहास बदल सकता है। लक्ष्य तय करना ही काफी नहीं, बल्कि उन्हें पाने के लिए पूरे जुनून के साथ जुड़ना ही जरूरी है। क्या दोस्तों दोनों टीम जुनून के साथ पूरे आत्मविश्वास के साथ ये मुकाबला खेला जाएगा, वही प्रयास मैदान के ऊपर देख सकते हैं। पहली ओवर में तेरह और इस दौरान स्ट्रेट हिट की हुई गेंद, खिलाड़ी वहां पे मौजूद है, गेंद को पिकअप करके थ्रो करेंगे। तब तक यहाँ पे एक रन आसानी से कंप्लीट किया जाएगा। सिंगल रन आते हुए और सिंगल के साथ अपनी टीम का स्कोर देखा जाए तो 14 रन लग चुके हैं स्कोर, स्कोर बोर्ड के ऊपर। और यहाँ पे फिर से गेंदबाज हम देखेंगे तो दूसरी नंबर पर गेंदबाजी करने आए सुशील, जिनकी गेंद पर पहली गेंद पर एक रन आया और यहाँ पे स्ट्राइक फिर से रोटेट की जा रही है। लेकिन है ना सामने अगर टीम देखी जाए तो धारोल टीम, और इस दौरान गेंद हवा में यहाँ पे देखना पड़ेगा क्या हो सकती थी, पर यहाँ पे कैच छूटी। यानी ये भी बल्लेबाज काफी अच्छे भाग्यशाली रहे यहाँ पे, जिनकी कैच छूटी। शायद ये आसान कैच नहीं था, इसीलिए देख सकते हैं यहाँ पे कैच छूटी। और इसी के साथ यहाँ पे एक रन कंप्लीट की जा रही है और एक रन के साथ टीम का स्कोर देखा जाए तो पंद्रह रन लग चुके हैं स्कोर बोर्ड के ऊपर। यानी गेंदबाजी देखी जाए तो शानदार गेंदबाजी अब तक देखा जाए तो दो गेंदे फेंक चुका है, दो रन खर्च कर चुका है, यानी अच्छी गेंदबाजी कहला सकते हैं। इस गेंदबाज फिर से तैयार जो वर्टिव कंपनी के एंड से और से गेंदबाजी करेंगे। और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक, खिलाड़ी गेंद के नीचे आया, गेंद को जज करेगा और यहाँ पे विकेट डीजे।
दो खिलाड़ी पैवेलियन में लौट चुके हैं और जो चौथे नंबर का बल्लेबाज मैदान के ऊपर कैलाश आया है। यानी कहते हैं ना दोस्तों, ज़िंदगी खेलती है भी उसी के साथ जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है, दर्द सबके एक जैसे है, मगर हौसले अलग अलग है। कोई हताश होकर बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों, अगर इस मुकाबले में टिका रहना है तो यकीनन हमें संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, हमारी जिद्द चिकाटी के साथ यहाँ पे प्रयास करना पड़ेगा कि दोस्तों मुकाबला, ये टूर्नामेंट इतना बड़ा बड़ी है कि यहाँ पे हर खिलाड़ी का प्रयास रहेगा कि इसे श्रृंखला में टिका रहने का। और यहाँ पे इन बीच हमारे आदरणीय बोहनोली टीम के योगेश दादा पाटिल, इनका यहाँ पे आगमन हो चुका है। इनका भी मैं इस श्रृंखला के माध्यम से तो दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और दोनों टीमों के लिए हमारे योगेश दादा पाटिल, इनके ओर से हैट्रिक जो भी खिलाड़ी लगाता है उनके ओर से पाँच सौ रुपए का इनाम यहाँ पे दिया जाएगा। तो दा, दादा के लिए मुकाबला दो देख सकते धारोल बनावा खरवई दोनों टीमों के बीच। और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक यहाँ पे देखना पड़ेगा। ओ हो हो what stroke, lovely, brilliant, outstanding, it is a six DJ. पाँच गेंदे फेंक चुका है और बारह रन खर्च कर चुका है। यानी पहली गेंद पर एक रन, दूसरी गेंद पर एक रन, तीसरी गेंद पर विकेट और चौथी गेंद पर चौवा आया और पांचवी गेंद पर छक्का आया। और इस छक्के के साथ टीम का स्कोर देखा जाए तो 25 रन लग चुके स्कोर बोर्ड के ऊपर। यानी यकीनन इस टीम का प्रयास रहेगा कि सामने वाली टीम धारोल टीम है, ये नहीं भूलना पड़ेगा कि अगर देखा जाए तो टीम में ऐसे बल्लेबाज है कि जो नामुमकिन को मुमकिन बना सकते हैं। और यहाँ पे गेंद को सिर्फ सम्मान देने का प्रयास, यानी यहाँ पे डॉट गेंद हो चुके हैं और अंपायर इशारा और number second is a completed and score of Kharvai team is a 25 loss of two wicket. DJ.
खेल समाप्त हो चुका है और टीम का स्कोर 25 रन स्कोर बोर्ड के ऊपर लग चुके। यानी जिद चाहे जीतने के लिए, हार के लिए तो एक डर ही काफी होता है। जीतने का मजा तभी आता है जब हारने का इंतजार सामने वाली टीम करती है। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा क्या कौन सी टीम जीतेगी, कौन सी टीम हारेगी। पर यहाँ पे तीसरी नंबर का बल्लेबाज गेंदबाज, और इस दौरान यहाँ पे देखना पड़ेगा विकेट मिलता हुआ। विकेट तो हो चुका है, पर यहाँ पे देखना पड़ेगा कौन सा खिलाड़ी पैवेलियन में परतेगा। थर्ड अंपायर पे डिसीजन पेंडिंग। वो दिनेश को यहाँ पे पैवेलियन में लौटना पड़ेगा ऐसा। और यहाँ पे तीसरा विकेट मिलता हुआ, यानी तीसरी सफलता। देखो क्या गेंदबाजी की शुरुआत की गई। विशाल आया जिनके पहली गेंद पर एक महत्वपूर्ण विकेट जिसने दिनेश को पैवेलियन का रास्ता दिखाया। डॉट गेंद।
और डॉट गेंद थी पर इस गेंद पर रन चुराने चाहते थे, यानी स्ट्राइक रोटेट करना चाहते थे, पर यहाँ पे विकेट मिला। टीम्स का स्कोर देखेंगे 25 पर ये दोनों खिलाड़ी बल्लेबाजी करते इस दौरान बड़ा स्ट्रोक वहाँ पे देखना पड़ेगा, खिलाड़ी मौजूद। और यहाँ पे शानदार जज करते हुए और बेहतरीन फील्डिंग का नजारा दिखाते हुए और यहाँ पे पांच तीसरा विकेट मिलता हुआ, चौथा विकेट मिलता हुआ डीजे। यहाँ पे देख सकते हैं क्या गेंदबाजी कर रहे एक गेंदबाज जिसने दो गेंदों पर दो बड़े विकेट चटाए हैं, यानी अच्छी गेंदबाजी के नजारा देख सकते जो बोहनोली टीम के एंड से गेंदबाजी कर रहा है गेंदबाज जो तीसरे नंबर पे आया हुआ विशाल। और इन दौरान यहाँ पे एज थी और यहाँ पे शानदार बेहतरीन विकेट लिया है ये विकेट कीपर में डीजे। क्या गेंदबाजी कर रहा है गेंदबाज, अब तक देखा जाए तो तीन गेंदों पर तीन विकेट चटाक दिए। ने देखा जाए तो अब तक तीन गेंदे फेंक चुका है और तीन विकेट मिल चुके। रनआउट के रूप में एक रन मिला है, नहीं तो इन खिलाड़ी की विकेट हैट्रिक हो सकती थी शायद। और यहाँ पे देखेंगे जो सातवें नंबर पे बल्लेबाजी करने आया बल्लेबाज प्रसाद, जो स्ट्राइक पे बल्लेबाज करें रहेंगे। अगर प्रसाद को देखा जाए तो इस अंबरनाथ विभाग के काफी अच्छे कमेंटेटर माने जाते हैं, काफी अच्छा उनका आवाज है।
और इस दौरान गेंद शॉर्ट ऑफ़ पिच गेंद थी, गेंद ने टिप्पा खाया और सीधा विकेट कीपर के हाथों के दस्तानों में रन की कोई गुंजाइश नहीं। इसी के साथ डॉट की समाप्ति हो चुके। अब तक देखा जाए तो इस गेंदबाज ने चार गेंदें फेंक चुके, कोई भी रन खर्च नहीं किया। अच्छी गेंदबाजी। और इस दौरान फिर से वही गेंद, वही शॉट खेलना चाहते थे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं, फिर से निर्धारित गेंद। क्या सटीक तरीके से गेंदबाजी कर रहा है गेंदबाज with good line and length bowling देख सकते हैं मैदान के ऊपर। और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक वहां पे देखना पड़ेगा, खिलाड़ी मौजूद और ये बेहतरीन कैच, बेहतरीन कैच, लाजवाब खूबसूरत कैच डीजे। तीसरे नंबर पे गेंदबाजी करने आया था विशाल। देखा जाए तो आज की दिन की पहले मिडन और जिनकी ओर से फेंकी गई, जिनको दिया जाएगा हमारे आदरणीय योगेश दादा पाटिल साहब की ओर से पांच सौ रुपए का इनाम। यानी कल के दिन में देखा जाए तो बोनोली टीम के ओर से गेंदबाज करने आए थे पंडित, जिसने कल के दिन का मिडन ओवर फेंका था और आज के दिन का है पहला मिडन ओवर फेंका गया विशाल के ओर से। तो चौथे नंबर पे गेंदबाजी करने आया गेंदबाज कवि। और इस दौरान गेंद को सिर्फ दिशा देना चाहते थे खिलाड़ी वहां पे मौजूद था, पर यहाँ पे एक रन तेजी से कंप्लीट किया। इस सिंगल के साथ अगर टीम का स्कोर देखा जाए तो एक रन के साथ बढ़ता हुआ 26 रन, यानी पहली ओवर पे देखा तो 13 रन आए थे, दूसरी ओवर पे 12 रन और तीसरी ओवर पर कोई रन नहीं आए और अभी चौथी गेंद पर एक रन आया। और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक वहां पे देखना पड़ेगा खिलाड़ी गेंद को, और यहाँ पे प्रयास तो बेहतरीन किया था पर गेंद जा रही सीमा बाहर चार रन के लिए।
और वही शॉट यहाँ पे लगा और चौवा आया और चौवे के साथ टीम का स्कोर स्कोर बोर्ड के ऊपर तीस रन लग चुके। फिर से गेंदबाज तैयार वटी कंपनी के एंड के ओर से। और इस दौरान गेंद देखना पड़ेगी। हवाई थी पर खिलाड़ी यहाँ पे पहुंचेगा, पर यहाँ पे इनकी क्या छुट्टी और यहाँ पे देखना पड़ेगा रन मिलेंगे तीन। इन्हें देखा जाए तो इस गेंदबाज ने अब तक तीन गेंदें फेंक चुका है और आठ रन खर्च कर चुका है, यानी थोड़ा सा महंगा और साबित होता हुआ कह सकते हैं कि जिस तरह से विशाल ने गेंदबाजी की थी, पूरी तरह से इस टीम को कम से कम रन देने का प्रयास यहाँ पे किया था और आज की दिन का पहला मिडन और विशाल के ओर से फेंका गया और यकीनन विशाल ने इस टीम को यानी फुल स्टॉप लगाया रनों में। पर दो चौथे नंबर का गेंदबाज आया है, उस गेंद के, उस गेंदबाज के ऊपर अब तक देखा जाए तो आठ रन आ गए। अभी भी तीन गेंदे इस ओवर की शेष। इस दौरान लोल फुल टॉस गेंद थी, वहां पे देखना पड़ेगा खिलाड़ी मौजूद गेंद को शानदार फील्ड किया, पर एक ही रनों का यहाँ पे मुनाफा मिलेगा। सिंगल रन आएगी। इस सिंगल रन के साथ टीम का स्कोर बढ़ता हुआ इकतीस रन, थर्टी वन, बत्तीस रन, बत्तीस, क्षमा चाहेंगे, थर्टी फोर रन, चौतीस रन लग चुके स्कोरबोर्ड के ऊपर। इस दौरान बड़ा स्ट्रोक खेलना चाहते हैं खिलाड़ी वहां पे मौजूद मिडॉन का आता हुआ गेंद को फील्ड किया, पिकअप किया, थ्रो किया, तब तक यहाँ पे एक रन मिलेगा। पैंतीस रन लग चुके स्कोरबोर्ड के ऊपर। इस इनिंग की ये आखिरी गेंद शेष, लास्ट ऑन डिलीवरी। स्ट्राइक पे बल्लेबाज जगदीश और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक खेलना चाहते थे और यहाँ पे डॉट गेंद, अंपायर इशारा, over number four is completed. Score of Kharvai team is thirty five.
तो पहली इनिंग में हमने देखा तो 35 रन लग चुके हैं स्कोर बोर्ड के ऊपर और जीतने के लिए 36 रनों की यहाँ पे जरूरत धारोल टीम को, यानी आने वाले चार ओवरों में 36 रन बनाने पड़ेंगे। यानी करंट रिक्वायर रन रेट देखा जाए तो नौ रनों के औसत से ये रन बनाने पड़ेंगे। यानी प्रतीक की ओर अगर देखा जाए तो नौ नौ रन बनाने पड़ेंगे। कोई लक्ष्य तो बड़ा नहीं है, पर दोस्तों क्रिकेट है, मुकाबला है, मुकाबले में कुछ भी हो सकता है। कभी बाजी इधर तो कभी बाजी उधर भी हो सकती है, क्योंकि कोशिश तब तक जारी रखो जब तक मंजिल ना मिले। दोनों टीम की कोशिश रहेगी, प्रयास रहेगा। मुश्किल जरूर है मगर ठहरा नहीं हूँ, मंजिल से जरा कह दो अभी भी मैं मंजिल तक पहुंचा नहीं हूँ। और यहाँ पे ओपनिंग बल्लेबाज मैदान के ऊपर देख सकते कवि और सुनील, इन दोनों टीमों को देख सकते मैदान के ऊपर खेलते हुए। और पहला पावर प्ले का मैंडेटरी ओवर जिनके ओर से फेंका जाएगा, जो पीवन का पहला ओवर जिनके ओर से फेंका जाएगा अतीश। अतीश के ऊपर भरोसा जता है कप्तान ने कि अतीश का प्रयास रहेगा कि कम से कम रन खर्च करने का, यही प्रयास Atish. So game on, let's play. इस दौरान शफल होके खेलना चाहते थे, पर यहाँ पे डॉट गेंद जाते हुए शफल अनसक्सेसफुल हो चुका है। और यहाँ पे डॉट गेंद के साथ यहाँ पे शुरुआत हो चुके, शुरुआत तो अच्छी हो चुके गेंदबाजी की ओर से। पहली गेंद, पहली ओवर की डॉट गेंद।
इस दौरान गेंद को प्रहार की गेंद, खिलाड़ी वहाँ पे मौजूद, गेंद को शानदार तरीके से फील्ड किया, तब तक यहाँ पे एक रन आसानी से कंप्लीट की जाएगी और इस एक रन के साथ यहाँ पे टीम का अकाउंट ओपन होता हुआ और इस बार स्ट्राइक रोटेट हो चुके जो बल्लेबाज देख सकते हैं सुनील शिंदे। हम लोगों ने सुना कि कल के दिन में इसने 22 गेंदों पर 88 रन बना चुके थे। क्या बल्लेबाजी की होगी उस मैदान के ऊपर, देखने वाले क्या देखते रहते होंगे इस बल्लेबाज को। इस दौरान हवाई सफर है, वहां पे देखना पड़ेगा, खिलाड़ी गेंद तक तेजी से आया और यहाँ पे शानदार फील्डिंग, पहला ब्रेक थ्रो मिलता हुआ डीजे। तो यहाँ पे देखा क्या गेंदबाजी कर रहा है गेंदबाज और इस दौरान गेंद को देखना पड़ेगा, यहाँ पे मिस फील्डिंग हो चुकी है और गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर, चार रन के लिए डीजे। पर भी विकेट हो सकता था, पर यहाँ पे जो विकेट कीपर था जिनके और से गलतियां यहाँ पे दोहरा चुका है एक खिलाड़ी किनना, जिस तरह गेंदबाज को फील्डिंग का साथ चाहिए था उस तरह यहाँ पे दिखा नहीं मैदान के ऊपर। फिर से गेंदबाज तैयार। इस दौरान गेंद के ऊपर प्रहार की गेंद, गेंद नो मैन लैंड रीजन के तरफ जाते हुए सीमा लाइन बाउंड्री लाइन क्रॉस करते हुए यहाँ पे मिलेगा चौवा डी। तो यहाँ पे देखो क्या किया, जिस खिलाड़ी की क्या छूटी, यानी अच्छे खिलाड़ी का कैच छोड़ना दरवाजे पर आई हुई खुशी को लौटा देने जैसा रहता है। तो दोस्तों जिस खिलाड़ी का जिसने क्या छोड़ा उसने अब तक देखा जाए तो दो चौवे लगा चुका है खिलाड़ी। और इस दौरान यहाँ पे देखना पड़ेगा क्रॉस द लाइन के लिए गेंद, गेंद जाएंगी सीधा सीमा रेखा के बाहर, चार रन के लिए डीजे।
वडापावचा स्टॉल लावलाय, जे जिथं रिक्षा आहे तिथं गाडीचा आरसा चमकतोय, तो क्रॉस करायचा आहे. Thank you. तो दोस्तों यहाँ पे देखा मैनेजर का पहला पावर प्ले का पहला ओवर समाप्त हो चुका और टीम का स्कोर स्कोर बोर्ड के ऊपर देखा जाए तो तेरह रन लग चुके हैं यानी थर्टीन रन लग चुके, लॉस ऑफ वन विकेट। यानी गेंदबाजी देखी तो शानदार गेंदबाजी की, पर ये जिस तरह गेंदबाज को साथ चाहिए था खिलाड़ी का उस तरह साथ नहीं मिला, क्योंकि जिनकी क्या छुट्टी थी उसने देखा जाए तो वही खिलाड़ी ने चार तीन चौवे लगाए और तीन चौवे की मदद से टीम का स्कोर तेरह पर पहुंचाया। और दूसरी नंबर पर गेंदबाजी करने आए गेंदबाज जो वर्टी कंपनी के एंड के ओर से गेंदबाजी करेंगे दिनेश। यानी समीकरण देखेंगे आने वाले अठारह गेंदों पर तेईस रन की जरूरत यहाँ पे जीतने के लिए। दोस्तों क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है। अगर आपके इसमें गेंदबाजी करने का जुनून है तो यकीनन आप गेंदबाजी की ओर से गेंदबाजी के माध्यम से ये मुकाबला जीत सकते। पर आपके इसमें अगर बल्लेबाजी करने का जुनून है तो बल्लेबाजी के माध्यम से आप भी मुकाबला जीत सकते। दोस्तों मुकाबला दोनों साइड देख सकते। और इस दौरान गेंद को प्लेसमेंट करना चाहते तो गेंद टिप्पा खा के बैटम पैड के बीच में से निकलते हुए गेंद सीधा विकेट कीपर के हाथों के दस्तानों में, रन की कोई गुंजाइश नहीं। और यहाँ पे डॉट गेंद के साथ शुरुआत अगर देखा जाए तो पहली ओवर पे डॉट गेंद के साथ शुरुआत की थी, दूसरी ओवर पर भी डॉट गेंद के साथ शुरुआत इस खिलाड़ी ने की गई दिनेश। और इस दौरान फिर से वही स्ट्रोक प्लेसमेंट करना चाहते थे, दिशा देना चाहते थे, दूसरी डॉट गेंद यहाँ पे फेंक चुका है। यानी शानदार कमबैक करते हुए गेंदबाजी की ओर से कोई रन की गुंजाइश नहीं यहाँ पे। पहली गेंद डॉट, दूसरी गेंद डॉट, यानी देखा जाए तो बल्लेबाज को सिर्फ खड़ा रखा है इस गेंदबाज ने। फिर से गेंदबाज देखेंगे जो टी कंपनी के एंड के ओर से गेंदबाजी करेंगे दिनेश, राइट आर्म और द विकेट. और इस दौरान फिर से वही स्ट्रोक खेलना चाहते थे, क्या गेंदबाजी का नजारा यहाँ पे देख सकते हैं मैदान के ऊपर। अब तक इस गेंदबाज ने तीन गेंदें फेंक चुका है और कोई रन नहीं खर्च कर चुका है। यानी यकीनन इस खिलाड़ी का क्या प्रयास किया जा रहा है अपनी टीम के लिए।
और इस दौरान गेंद हवा में, खिलाड़ी गेंद के नीचे आएगा, देखना पड़ेगा। और यहाँ पे बड़ा विकेट मिलता हुआ डीजे। लक्ष्य सामने रखा था 36 रनों का, पर यहाँ पे देखे क्या देख रहा है हम लोग। इस गेंदबाज ने चार गेंदे फेंक चुका है और कोई रन नहीं दी और एक महत्वपूर्ण विकेट चटाया है। लेकिन पूरी तरह से आत्मविश्वास के साथ गेंदबाजी करते हुए गेंदबाज मैदान के ऊपर अच्छी गेंदबाजी। और यहाँ पे नया बल्लेबाज मैदान के ऊपर योगेश। दोस्तों, क्या मुकाबला मैदान के ऊपर देखने को मिल रहा है प्रेक्षकों को। तमाम प्रेक्षक मैदान के बाहर देख सकते हैं, मुकाबला देख रहे हैं पूरी तरह से से मनोरंजन करते हुए। इस दौरान गेंद को सिर्फ दिशा दे, गैप शॉट सिलेक्शन यहाँ पे देखना पड़ा। बेहतरीन स्टॉक गेंद आखिरी क्षणों में वहां पे प्रयास किया है कि ना, मैं कहना चाहूंगा चौवा बचाया अपनी टीम के लिए। और यहाँ पे देखना पड़ेगा रनआउट का चांस पर यहाँ पे आसानी से अंपायर इस गेंद पे रन कितने मिलेंगे? चार। प्रयास तो अच्छा किया था, शायद इस गेंद पर चौवा भी हो सकता था, पर यहाँ पे फील्डिंग मिस फील्डिंग होने के बावजूद इस बल्लेबाज ने बेहतरीन रनिंग दिखाई और यानी good running between the wicket and इस गेंद पर चार रन मिले और इस चार रन के साथ टीम का स्कोर देखा जाए तो सत्रह रन लग चुके स्कोर बोर्ड के ऊपर। अभी अभी भी देखेंगे तो उन्नीस रनों की जीतने के लिए जरूरत यहाँ पे धारोल टीम को। और इस दौरान फुल ऑन डिलीवरी देखना पड़ेगा अपील करते हुए, पर यहाँ पे अंपायर इशारा और number second is a completed score of Dharol team is a 18 run loss of two wicket.
पर गेंदबाजी के माध्यम से कम से कम रहने का यहाँ पे प्रयास किया गया कि रन कम से कम दिए जाएंगे। और अच्छी गेंदबाजी देखिए, जो दूसरे नंबर पे गेंदबाज आए थे दिनेश ने, जिसने पांच रन दिए और एक महत्वपूर्ण विकेट लिया। ऐसा लग रहा था कि दोस्तों धारोल टीम ये मुकाबला सहज तरीके से जीतेगी, पर दोस्तों मैं कहना चाहूंगा कि झूला जितना पीछे जाता है उतना ही आगे भी आता है। उसी तरह जिंदगी का झूला अगर पीछे जाए तो डरिए मत, वो आगे भी आएगा। हौसला होना चाहिए बस, जिंदगी में तो कहीं से भी शुरू हो सकती है जिंदगी दोस्तों। यही हौसला होना चाहिए, यही हौसले के साथ ये गेंदबाजी कर रहे गेंदबाज खरवई टीम के गेंदबाज। स्कोर देखा जाए तो 18 रन लग चुके हैं स्कोर बोर्ड के ऊपर। आने वाली गेंद देखेंगे 12 गेंद और जीतने के लिए 18 रनों की जरूरत। यानी करंट रन रेट देखा जाए तो रिक्वायर रन रेट नौ नौ से औसत से रन बनाने पड़ेंगे, प्रति ओवर नौ रन बनाने पड़ेंगे इस धारोल टीम को। दोस्तों मुकाबला बड़ा मुकाबला है, टक्कर का मुकाबला, दोनों ही टीम हाईली क्वालिफाइड टीम है इस मैदान के ऊपर। और इस दौरान गेंद हवाई सफर, गेंद सीधा सीमा बाहर चरण के लिए डीजे।
पिछले गेंद पर छक्का आया और छक्के के साथ टीम का स्कोर 24 हो चुका है। आने वाले आखिरी गेंदों पर 12 रनों की जरूरत यहाँ पे। और इस दौरान अंपायर का इशारा, yes it is a no ball. Free hit, free hit गेंद रहेगी। यानी देखो पहली गेंद छह रन के लिए और दूसरी गेंद नो, यानी थोड़ी सी खराब गेंदबाजी की शुरुआत इस गेंदबाज ने की दी अपनी टीम के लिए। और इस दौरान शॉर्ट में गेंद थी, गेंद को सिर्फ दिशा दी, खिलाड़ी गेंद के ऊपर आएगा, गेंद को पिकअप करके थ्रो करेंगे, तब तक यहाँ पे एक रन आसानी से चुराई जाएगी। इस एक रन के साथ टीम का स्कोर देखा जाए तो 26 रन लग चुके स्कोर बोर्ड के ऊपर। अभी भी जीतने के लिए 10 रन की जरूरत है यहाँ ने दोस्तों। अगर इस मुकाबले को खरवे वाली टीम को जीतना है तो गेंदबाजी अच्छी करनी पड़ेगी, अगर धारोल टीम को जीतना है तो एक बल्लेबाजी अच्छी करनी पड़ेगी। और इस दौरान बड़ा स्ट्रोक, ओहो what a stroke, lovely, brilliant, outstanding, it is A1 quality is a branded षटकार। दोस्तों मुकाबला देखो इस ओवर में एक दफा मुकाबला हो चुका है, जाने धारोल के टीम के पक्ष में मुकाबला पूरी तरह से झुका है। अभी भी जीतने के लिए 4 रन की जरूरत है यहाँ पे। और इस दौरान यॉर्कर का प्रहार इस पार देखना पड़ेगा और इसी के स्ट्रोक गेंद टिप्पा का के सीमा बाहर 4 रन के लिए, और ये रहेगा इस विनिंग का चौका। डी।